कि इस कुस्चिन में जो पाराबुला बनाने के रिया क्या गया है उसका बेस है कि एक सो मिलिमीटर था और उसका जो हाइड है कि वह द्या गया है कि एक्टी मिलिमीटर था पहले लोग बेस को बना लेंगे है यहां पर कि यहां पर जो टेन सेंटिमिटर है यह बना लिवर मीजिल में पॉइंट दे देंगे पांच सेंटिमिटर में यह लाइन दो हिस्सा हो गया अब यह जो हो आप बेस इसका नाम देते है ए और बी अब क्या है इसका जो हाइट बनाने को बोला गया था वह था एक्टी एक लाइन बना देया है हम लोग इसको देते हैं C and D अब यह जो मेथोड है वह है रेक्टैंगूलर में इसलिए इसपर एक पूरा रेक्टैंगल बनाना होगा एक पॉइंट से एक लाइन वार्टिकल लाइन उटाना पड़ेगा लिए बी पॉइंट्से भी हम इसको जोड़ देंगे तो यह जो रेक्टेंगुलर मेथट का रेक्टेंगल हो चुका है अभी एफ नाम दे देते हैं ठीक है अब यह इस लाइन को इस लाइन को चार एकोल हिस्से में बाटना है और इसको भी तो यह जो लाइन था यह था 80 मिलिमिटर का है चार हिस्से से बाटेंगे तो 20 मिलिमिटर करके एक-एक हिस्सा हो जाएगा है यहां पर 20 पे एक 40 पे एक और 60 पे तीन पॉइंट मिल गया है तीक है वान टू थ्री इधार भी तीन पॉइंट लेना है 20 40 और 60 पे इसे 456 नाम देज़ गया है उसके बाद यह जो एडी वाला पार्ट है और डी वाला पार्ट है इसको भी चार इकोल हिस्से में बाटना है लोग सेट्स करके मदद से दिवाइज कर लगे एक लाइन बना लिए है कुछ भी किसी अंगल पर इसके बाद किसी भी एक माप को लेके एक दो तीन और चार चार बर कटने के बाद सेट्स करको इसे अड़्जस्ट करना होता है एक लाइन लाइन सेकंड लाइन थार्ड लाइन थार्ड लाइन और फोट लैं तो यह चार हिस्टे में भी बट चुका है इसके बाद क्या करेंगे किसी भी एक हिस्टे को लेके है है यहां पर भी काटेंगे है एक है दो और तीन और चार हो गया है अब इन सारे पॉइंट्स को नाम देना है यहां पर दिया था यहां पर देंगे 12 यहां पर two dash यहां पर two dash तो इधर से 4 dash, five dash यहां पर six dash अब अर एक पॉइंट को जी पॉइंट्स से नीचे वाले को छोल पर आव neutral तीन पॉइंट और इन तीन पॉइंट को फी पॉइंट से मिलाना है यह होगा अब क्या है इस पॉइंट से वन पॉइंट से वर्टिकल लाइन उपर लाना होगा कहा तक लाएंगे सिर्फ एक्स्टेंड करेंगे इसको यहां से उठाके सिर्फ इतना तक यह एक पॉइंट हमरा आ गया है इसको देते हैं पी वन पॉइंट से उठाते हैं कहां तक सी तू तक इसको देंगे पी तू अब थी से यहां तक यह होगा हमारा पी त्री अब यहां से भी यह होगा पी फॉर और फाइब से जाएगा सी फाइब तक इसको देते हैं पी फाइब यहां से यहां तक यह होगा पी शिक्स ठीक है अब जो पॉइंट हम लोगों को मिले हैं उन सारे पॉइंट्स को ए यह यहां पीटू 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 से जिसी पीटू पीफाइब फीफ़ और यह इन सारे पॉइंट को कब से मिलाना है कर दो बनारो यहां लौसर पास्वर्वर्ड में तुका की ताइम ज्यादाना ले तुछ टाइम बहुत ज्यादा हो जाता है इस वे पास्वर्वर्वर्ड करना प्ड़ा तो यह हमारा प्राबुला कंप्लीट हो गया है तो थोड़ा डार्क कर लेते हैं ताकि समझने में आसा नहीं हो तो यह हो गया प्राबुला हमारा कंप्लीट तो यह वीडियो अच्छे लेगे तो लाइक जरूब टाना झाल